हेलो गाइस, तो मैं ले आया हूँ आज बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो और इस वीडियो में बात करेंगे हम New York Pro के बारे में। और New York Pro गाइस एक नहीं बल्कि कई सारी रीजंस की वजह से बहुत ज़्यादा अवेटेड शो बन चुका है। मतलब अब बहुत ज़्यादा इसका वेट हो रहा है और अब देखो यहाँ पर Open division ही नहीं बल्कि mens physique में भी हमें बहुत ही अच्छी टक्कर, बहुत ही अच्छा कॉम्पिटिशन देखने को मिलने वाला है। तो चलो पहले mens physique की ही बात कर लेते हैं, because अगर हम ओपन की बात करना स्टार्ट कर देंगे ना तो फिर ये वीडियो का सारा टाइम Open division ही ले जाएगा। तो एनीवेज अगर mens physique की बात करें तो मैं क्यों बोल रहा हूँ कि इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग कॉम्पिटिशन, इतना ज़्यादा टफ कॉम्पिटिशन हमें देखने को मिलने वाला है, because guys ये शो डिसाइड करेगा बहुत सारी चीज़ें even for mens physique division. अब ऐसा क्यों गाइज? क्योंकि यहाँ पर होंगे Ali Bilal. यस, पिट्सबर्ग तो इन्होंने जीत लिया, क्वालिफाई इन्होंने कर लिया, बट आपको याद है ना लास्ट टू लास्ट ईयर जब इन्होंने मल्टीपल शोज जीते थे क्वालिफाई करने के बाद भी और मिस्टर ओलंपिया में एक मोमेंटम लेके गए थे, उसके बाद आए थे ये नाइन्थ प्लेस पर। तो अब वैसा ही कुछ करने का ट्राई कर रहे हैं। देखो इनकी परफॉर्मेंस पिट्सबर्ग में बहुत ही स्ट्रांग रही है, बहुत ही एक स्टेटमेंट बना देने वाली रही है। हाँ, कंपटीशन देखो इतना ज़्यादा टफ नहीं था, Vitor Chavez थे, definitely he is a very tough competition, but अपने हंड्रेड परसेंट पर, अपनी एक्सट्रीम पीक पर वो नहीं आए थे। तो अब यहाँ पर फिर से एक तरह से इनका टेस्ट होगा। लेकिन मैन Ali Bilal अगर Vitor Chavez अपनी पीक पर भी होते तो शायद उन्हें बीट कर देते, because उनकी फिजिक पिट्सबर्ग प्रो में एक्सट्रीम लेवल की कंडीशन के साथ ही एक बिल्कुल ही स्टेटमेंट बना दिया। अगर आपने टायलर मीनिन का वीडियो नहीं देखा ना, जहां पर उन्होंने इस डिवीजन के बारे में बात करी है, पिट्सबर्ग के बारे में बात करी है, तो मैन देखो जाकर, आपको बिलीव होगा how crazy Ali Bilal was. Anyways दूसरे यहाँ पर एथलीट होंगे Vitor Chavez. Yes guys, he is really hungry. इनको लग रहा था क्वालिफिकेशन इनकी है, पिट्सबर्ग प्रो जीत कर सीधे क्वालिफाई कर जाएंगे मिस्टर ओलंपिया के लिए, बट नहीं मैन, इनके लिए रास्ते अब बहुत ही मुश्किल हो गए हैं, because एक तो वहाँ पे क्वालिफाई नहीं करा, अब यहाँ पर ये क्वालिफाई करने का ट्राई करें तो यहाँ पर फिर से Ali Bilal इनके सामने आने वाले हैं। यस, ये दोनों वापस से यहाँ होंगे, दोनों का रीमैच होगा, बट हम ये नहीं कह सकते कि फाइनल कॉल आउट में ये दोनों ही होंगे। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ गाइस, क्योंकि यहाँ पर थर्ड कंपेटिटर जो होने वाले हैं गाइस वो होंगे edvan palmeira। अब इनके बारे में बहुत अच्छी डिटेल में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, बहुत ज़्यादा फेवरेट हैं ये लोगों के, और जिस तरह की फिजिक इंप्रूवमेंट्स करके इन्होंने प्रेजेंट करी थी last year guys, that was insane. बहुत ज़्यादा मसल मास ये लेकर आ गए थे, मसल मैच्योरिटी के साथ, condition, vascularity, nothing was lacking guys, और बहुत ही डोमिनेटिंग फैशन में इन्होंने क्वालिफाई करा था मिस्टर ओलंपिया के लिए, बट वहाँ पर इनकी आ गई थी इलेवंथ प्लेस, तो ये टॉप टेन भी क्रैक नहीं कर पाए थे। जबकि Ali Bilal, Ali Bilal की अगर हम बात करें गाइस तो लास्ट टू लास्ट ईयर के मिस्टर ओलंपिया में वो आए थे टॉप टेन के अंदर नाइन्थ प्लेस पर। तो अब एक तरह से मुकाबला बहुत ही स्ट्रांग है। उसके बाद भी गाइस देखो Ali Bilal ने बहुत स्ट्रांग परफॉर्मेंस दी है, लेकिन edvan palmeira को बिल्कुल हल्का नहीं ले सकते, एक बहुत ही टफ कंपेटिटर है और मेरे हिसाब से जिस हिसाब से इंप्रूव कर चुके हैं, जिस हिसाब से आएंगे, Ali Bilal के लिए मुश्किल है, बहुत ज़्यादा बड़ी खड़ी कर देंगे अब edvan palmeira। और इन दोनों के बीच में होने वाला है मुकाबला, मुझे जहां तक लगता है यहाँ पर Vitor Chavez हमें थर्ड प्लेस के लिए दिख सकते हैं, फोर्थ सेकंड प्लेस के लिए तो Ali Bilal और edvan palmeira के बीच में ही जाएगा। अब देखो edvan palmeira की फिजिक बहुत ही इंसेन है गाइस, मतलब Ali Bilal से कई मामलों में बेटर है in terms of muscle mass, in terms of density, in terms of back guys. Edvan Palmeira की बैक बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड है। तो अब अगर एडवन पालमेरा को यहाँ पर Ali Bilal बीट कर देते हैं ना, तो इसका मतलब क्लियरली क्लियरली ये है गाइस कि ये बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर चुके हैं और अब टॉप टेन में दोबारा से अपनी प्लेसिंग ये बिल्कुल पक्की तौर पर बना चुके हैं मिस्टर ओलंपिया में, यानी कि नाइन्थ प्लेस से तो अब ही आएंगे। वैसे देखो पिट्सबर्ग प्रो भी एक बहुत ही बड़ा शो है और उसके बाद भी हम यही बोल रहे थे कि ये नाइन्थ प्लेस से ऊपर प्लेस करेंगे मिस्टर ओलंपिया में। लेकिन एक तरह से जो लोग अभी भी इस चीज़ को एक फ्लूक मान रहे हैं, जो लोग अभी भी ये मान रहे हैं कि लाइनअप इतना स्ट्रांग नहीं था और दोबारा ये चीज़ नहीं हो पाएगी, तो मैंने ये एक दोबारा अपॉर्चुनिटी है। New York Pro एक और भी ज़्यादा बड़ा शो है, यहाँ पर अगर ऐसा कर दिया, साथ में Vitor Chavez दोबारा इंप्रूव आ गए, उसके बाद भी उन्हें बीट कर दिया, और फिर एडवन पालमेरा मैन जो कि एक्चुअल में एक बहुत ही टफ कंपटीशन यहाँ पर प्रेजेंट करने वाले Ali Bilal के सामने, उनको अगर बीट कर दिया ना तो आप समझ जाओ मैन, फिर कोई इसमें डाउट नहीं रहेगा कि Ali Bilal इस बार नाइन्थ प्लेस से ऊपर ही प्लेस होंगे। एक बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की फिजिक, बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की पीक चाहिए इनको यहाँ पर भी, क्योंकि एडवन कोई भी कमी नहीं छोड़ने वाले मैन। लास्ट टाइम जैसे आए थे वो वो बात अलग है कि मिस्टर ओलंपिया में टॉप टेन क्रैक नहीं कर पाए क्योंकि देखो एथलीट्स बहुत ही इंसेन आते जा रहे हैं, लेकिन हाँ जिस तरह का टेपर ये कैरी कर रहे हैं, जिस तरह का ये अपनी बैक पे थिकनेस और डेंसिटी ऐड कर चुके हैं, तो अब इनको बीट करना मेरे हिसाब से Ali Bilal के लिए काफ़ी मुश्किल होने वाला है। बट देखते हैं गाइस, आप बताओ आपको क्या लगता है कि Ali Bilal यहाँ पर जीत सकते हैं या फिर Edvan Palmeira is going to be a really tough competition to beat. बाकी अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट पर, यानी कि नेक्स्ट प्रेडिक्शन पर, और अब बात करेंगे मेंस Open division की। और देखो ये होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग बात, क्योंकि लाइनअप ना पहले बहुत ही छोटा सा था, अब उसमें इतने ज़्यादा कंपेटिटर तो थे लेकिन इतना कोई टफ कंपटीशन नहीं था, because दो ही लोगों के नाम बार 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 हम सुन रहे थे, Nick Walker, Tonio Burton, Nick Walker, Tonio Burton, इन दोनों के बारे में बात चल रही थी। इन दोनों ने ही काफ़ी हाइप अप भी करा शो को स्टार्ट में। अब देखो इसका प्राइस मनी भी इंक्रीज कर दिया गया, अब थर्टी थाउजेंड डॉलर्स मिलेंगे विनर को। अब जब प्राइस मनी इंक्रीज कर दिया गया तो उसके बाद इस शो में हमें कूदते हुए दिखे कई सारे एथलीट्स। इस लिस्ट में नाम एक के बाद एक बहुत अच्छे एथलीट्स का जुड़ता चला गया। martin fitzwater, अब वो यहाँ पर कम्पीट कर रहे हैं। Angel Caldron two twelve division से, वो भी यहाँ पर कम्पीट कर रहे हैं। justin rodriguez, वो भी यहाँ पर कम्पीट कर रहे हैं, बहुत ही एक्सपीरियंस एथलीट हैं। वो बात अलग है कि अब चलो खैर डिटेल में बात करेंगे इस बारे में। उसके बाद beef stu, ये भी कम्पीट कर रहे हैं, एक काफ़ी लंबे ऑफ सीजन के बाद वापस से हमें आते हुए दिखेंगे। Quinton Beastwood गाइस, जिनका काफ़ी लंबे टाइम से वेट हो रहा है, अब वो भी हमें फिर से एक बार स्टेज पर कम्पीट करते हुए दिखेंगे। तो एक तरह से मैट जैनसन के दो एथलीट यहाँ पर होंगे, nick walker और Quinton Beastwood. अब खैर इस बारे में बात करते हैं कि कौन कहाँ पर प्लेस हो सकता है। तो ये सात एथलीट्स हैं जिनकी प्लेसिंग की हम बात करेंगे और सातों के साथ गाइस हमें बहुत अमेजिंग पैकेज के साथ दिख सकते हैं। तो पहले के लिए तो देखो nick walker, इस बारे में कोई डाउट ही नहीं है। इस बारे में मेरे ख्याल से गेस्ट पोजिंग के बाद भी लोगों को कोई डाउट नहीं होगा, क्योंकि जो समझदार लोग हैं वो पहले ही समझ चुके होंगे how big of a difference there is between Nick Walker and everyone else. तो इस बारे में कोई क्वेश्चन नहीं करेगा। बाकी हाँ, गेस्ट पोजिंग के बाद में गाइस, गेस्ट पोजिंग जब से nick walker ने करी है ना, तो एक हॉट टॉपिक बन गई इस चीज़ के लिए nick walker कि किस तरह से वो अपना गट लेकर आए थे, किस तरह से वो पीक पर नहीं थे, कंडीशन नहीं थे। और ये चीज़ रहेगी, ये चीज़ तब तक रहेगी जब तक वो New York Pro में अपनी परफॉर्मेंस से एक तरह से फिर से खुद को प्रूव नहीं कर देते, एक तरह से इंप्रूव नहीं आ जाते।
अब देखो गेस्ट पोजिंग में जो लोग इतना ज़्यादा ट्रोल कर रहे थे, जो भी कर रहे थे, उस बारे में मैट जेंसन ने भी बात करी। मैंने आपको बताया भी था कि he was without a pump, बहुत ज़्यादा वाटर इंटेक था, बहुत ज़्यादा ट्रैवल कर चुके थे और साथ में काफ़ी ज़्यादा मील्स ही ले चुके थे। तो इन सारी चीज़ों ने मिलकर ये करा। बाकी देखो यहाँ पे इंटरव्यू भी हुआ है, इंटरव्यू टाइप इन्होंने अटेंड करा है और यहाँ पर स्टीव वाइनबर्गर भी थे। यहाँ पर निक ने डायरेक्टली यही बोला,
I wasn't peaking for this show, for a guest posing.
Right.
Like I, when people were like, "Oh my god," you know, uh,
क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक गेस्ट पोजिंग के लिए मैं पीक करके आऊँगा, मैं पीक करके बिल्कुल भी नहीं आया और अब आप मेरा बेस्ट वर्जन देखोगे। तो इस तरह की बातें nick walker ने यहाँ इस पॉडकास्ट के अंदर, इस इंटरव्यू के अंदर करी हैं। और साथ में गाइस निक ने ये भी बताया कि उस गेस्ट पोजिंग से लेके अब तक, मतलब दो तीन दिनों के अंदर ही निक ऑलरेडी सेवन पाउंड्स डाउन है। सेवन पाउंड्स इन्होंने वेट अपना ऑलरेडी लूज कर दिया है and he was without a pump guys. मतलब आपको पता है ना पम्प्ड अप फिजिक कितनी डिफरेंट हो जाती है। अब देखो निक का साइज कितना मैसिव लग रहा था स्टेज के ऊपर, बहुत ही बड़ा लग रहा था, मतलब he was looking already bigger than the last appearance. Yes, उसके बाद भी गाइस क्या आप ये बात समझ सकते हो कि he was without a peak, he was without a pump. अब सोचो ये पम्प्ड अप होते, इनके मसल्स और ज़्यादा राउंडर और ज़्यादा फुलर दिखते, ब्लड इनकी वेन्स में बिल्कुल मूव कर रहा होता, तो कितने और ज़्यादा ये बिगर लगते। तो अभी वो वर्जन तो हमने देखा ही नहीं, मैंने एक तरह से इन्होंने ट्रेलर की तरह उस चीज़ को दिखाया, उसके बाद उसको बचा के रखा है कि भाई अभी बेस्ट वर्जन तो आप मेरा अभी नोटिस करोगे ही नहीं, वहाँ पर ही आपके सामने आएगा वो। और यही सेम चीज़ मैट जेंसन ने बताई कि उन्होंने मिस्टर ओलंपिया 2022 से एक दिन पहले भी करी थी। वहाँ पर निक इस तरह से नहीं दिख रहे थे, बिल्कुल ऐसी इनकी प्लानिंग जा रही थी, लेकिन एकदम से लास्ट डे पर Nick became a beast, a mutant, a total mutant. इन्होंने अपनी पूरी फिजिक को चेंज कर दिया और मैट जेंसन इस चीज़ में ना बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, he knows how to do it, और वो इस चीज़ को काफ़ी अच्छे वे में हमेशा से करते आ रहे हैं निक के साथ। देखो निक ने अपने आप को काफ़ी टाइम प्रूव करा है गाइस, टॉप थर्ड मिस्टर ओलंपिया में। कई सारे एथलीट्स ये चीज़ नहीं बोल सकते, बहुत ही कम एथलीट होंगे अभी तक के मिस्टर ओलंपिया जिन्होंने कम्पीट करा है जो इस चीज़ को बोल सकते हैं कि भाई मैं टॉप थर्ड प्लेस हो चुका हूँ। तो इस बारे में हम डाउट नहीं कर सकते। प्लस अगर ये नहीं जीतते किसी भी रीज़न से, देखो मैं इस चीज़ को बिल्कुल बात करूंगा, मेरी प्रेडिक्शन में तो ये फर्स्ट प्लेस पर आने वाले हैं और बहुत सारे लोग आई थिंक जो भी चैनल प्रेडिक्शन कर रहा है ना वो निक को फर्स्ट पे रख रहा है, बिकॉज साइज का डिफरेंस बहुत ही ह्यूज है। कंडीशन, पीक, डेंसिटी, डिटेल, किसी भी चीज़ में निक लैक नहीं करते गाइस। मतलब वो गट का इशू है लेकिन वहाँ पर वो कंट्रोल कर लेंगे। साइड पोजेज निक के आप जानते हो कितने ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं, चेस्ट हैज़ इंप्रूव्ड, ट्राइसेप और आर्म्स का आप देख सकते हो साइज कितना ज़्यादा ह्यूज हो गया है, हैमस्ट्रिंग ऑलरेडी इनकी डाइस रहती है, ग्लूट्स डाइस रहते हैं, बैक देखो कितनी ज़्यादा इंप्रूव कर ली और बैक में इस वक्त कोई भी इस बारे में क्वेश्चन नहीं करेगा कि सेकंड बेस्ट बैक इस वक्त बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री में निक की है। डायरेक्ट के बाद अगर बैक की बात करी जाती है तो वो निक की करी जाती है, बिकॉज जिस तरह से इन्होंने इसको ब्रिंग अप कर लिया है ना, वो अपने आप में एक एग्जाम्पल सेट कर दिया कि how much hard work he has put up. तो उसके बाद गाइज अब इस बारे में कोई डाउट नहीं है, लेकिन हाँ उसके बाद भी अगर ही डज नॉट विन तो एक बहुत ही बड़ा अपसेट हमें देखने को मिलने वाला है। मतलब जो भी इनको बीट कर देगा ना, सीधा टॉप फाइव टॉप सिक्स के लिए कंसीडर करने वाला एथलीट बन जाएगा वो। और ऐसा होता हुआ वैसे दिखता नहीं है, लेकिन अगर हो गया तो मैन ये तो फिर बिल्कुल ही बात ऐसी हो जाएगी जो समझ में आएगी ही नहीं। एनीवेज अभी सेकंड प्लेस की बात करते हैं, और सेकंड प्लेस के लिए यहाँ पर बहुत ही टफ कंपटीशन हमें देखने को मिलेगा martin fitzwater और tonio burton के लिए। अब मैं इन दोनों का नाम एक साथ क्यों ले रहा हूँ गाइस, क्योंकि tonio burton देखो हमें आर्नोल्ड क्लासिक ब्राजील में बहुत ही अमेजिंग फिजिक के साथ दिखे थे, बहुत अच्छी कंडीशन, अपने बेस्ट वर्जन के साथ दिखे थे, मसल्स इनके फुलनेस कैरी कर रहे थे, मसल्स इनके राउंडनेस कैरी कर रहे थे, साथ में इनकी बैक जिस तरह से इन्होंने ब्रिंग अप करी है दैट इज इनक्रेडिबल। बहुत ही कम टाइम में अपनी डेंसिटी इन्होंने मसल्स की बैक पर, स्पेशली बैक पर गाइस, बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर ली है। मतलब ये वहाँ पर कहीं कहीं पर रफाल ब्रैंडो से भी वाइडर साइड पर लग रहे थे, जबकि इतने बड़े नहीं है इन टर्म्स ऑफ साइज उसके बाद भी। तो ये चीज़ इनके हक में बहुत जाएगी। लेकिन मार्टिन की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ गाइस क्योंकि मेरे हिसाब से जिस तरह का पैकेज डिट्रॉइट प्रो में मार्टिन लेके आए ना, वो tonio burton के आर्नोल्ड क्लासिक ब्राजील के पैकेज को बीट कर देता। यस, क्योंकि मार्टिन का पैकेज मुझे ज़्यादा इंप्रेस कर पाया as a fan, as a spectator, मुझे वो चीज़ ज़्यादा पसंद आई। उनकी फिजिक में मुझे इतना ज़्यादा फ्लो अच्छा लगा, उनके एस्थेटिक्स, उनकी वैक्यूम, उनकी बैक, उनके मसल्स, उनका बैलेंस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो मेरे हिसाब से गाइस मार्टिन यहाँ टोनियो को बीट कर सकते हैं और मैं सेकंड प्लेस पर, चाहे टोनियो ज़्यादा मसल मास कैरी कर रहे होंगे because he is bigger as well, लेकिन मैं फिर भी मार्टिन को ही देखता हूँ सेकंड प्लेस पर। और मेरे हिसाब से tonio burton आएंगे यहाँ पर थर्ड प्लेस पर। देखो टोनियो के साथ उनकी राउंडनेस है विच इज एक्सेप्शनल, जिसमें कोई डाउट नहीं है। उनका back double bicep is going to be crazy, मतलब शोल्डर्स उनके जिस तरह से पॉप आउट करते हैं, ट्राइसेप्स पॉप आउट करते हैं इस इस पोस्ट के अंदर, वो राउंडनेस उनकी बैक की निकल के आ जाती है। लेकिन उसके बाद भी गाइस मार्टिन का फ्लो जो है ना बहुत ही डेंजरस है। उनको फिल हीथ से जो कंपेयर करा जा रहा है वो किसी ऐसे वैसे रीजन के लिए नहीं करा जा रहा। देखो एक तो इन्होंने वहां पे परफॉर्म करा, उसके बाद अभी गेस्ट पोजिंग में भी कितना ज़्यादा इंप्रेस करा पता है लोगों को। जिस तरह से लोग निक से, डेरेक वगैरह से एक्सपेक्ट कर रहे थे, मार्टिन की कोई बात कर रहा था इस गेस्ट पोजिंग के लिए, कोई भी नहीं कर रहा था। मतलब वो एक नेम थे इस गेस्ट पोजिंग का सिर्फ, लेकिन मार्टिन ने अपनी जगह बनाई, उनके बारे में काफ़ी बात हुई है इस गेस्ट पोजिंग के बाद, क्योंकि उन्होंने इस तरह का पैकेज यहाँ पर प्रेजेंट करा है, इस तरह की कंडीशन में आए। वन वीक आउट वो टोटली लग रहे थे यहाँ पर, और बिल्कुल भी उनके साथ ब्लोटिंग वाला इशू कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा था मैन। पूरी प्रॉपर डिटेल वो दिखा रहे थे, वैक्यूम उनकी इंसेनली इंप्रूव्ड है अब, तो इसीलिए मार्टिन सेकंड प्लेस पर, और अब उनके लिए और अब उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर फिर से खुद को प्रूव करने की। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों में मुकाबला काफ़ी अच्छा नहीं देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से गाइस मार्टिन जीतेंगे टोनियो से इन टर्म्स ऑफ प्लेसिंग, वो सेकंड पर प्लेस करेंगे, लेकिन डिफरेंस सिर्फ एक या दो पॉइंट्स का होगा, ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं होगा इन दोनों के बीच में। वैसा ही डिफरेंस होगा जैसा हमने रमोन डीनो और वेस्ली विजर्स के बीच में देखा था। तो सेकंड पर मार्टिन, थर्ड पे tonio burton, अब fourth man. Fourth is going to be tough. Fourth में यहाँ पे ना बहुत सोचने के बाद मुझे लगा कि beef stu आ सकते हैं, नहीं मैन, क्विंटन बीस्टवुड नहीं, क्विंटन बीस्टवुड के साथ आप देखोगे मैंने उन्हें फोर्थ पर क्यों नहीं रखा अभी मैं बताऊंगा, लेकिन फोर्थ पर यहाँ पर मैंने प्लेस करा है angel caldron को। यस, angel caldron मैन। और ये फर्स्ट टाइम नहीं है इन्होंने कोई ओपन शो में कम्पीट करा है, इससे पहले भी ये कम्पीट कर चुके हैं। आई थिंक दो तीन साल पहले इन्होंने कम्पीट करा था और एक शो तो ये जीत भी चुके हैं, मिस्टर बिग क्लासिक ऐसे करके नाम था उसका, मुझे अभी पूरी तरह से याद नहीं है। वहां पर इन्होंने कम्पीट करके जीत चुके हैं Open division में। एनीवेज गाइस, अभी इन्होंने गेस्ट पोजिंग करी थी इसी वीकेंड को जब पिट्सबर्ग प्रो की गेस्ट पोजिंग हो रही थी। अब वहां पर ये इन्वाइटेड नहीं थे और जिस तरह से ये इस गेस्ट पोजिंग में आए हैं ना, बिल्कुल ऐसे आए जैसे लोग निक से एक्सपेक्ट कर रहे थे। इस तरह से कंडीशन, इस तरह से श्रेडेड, इस तरह से पील ये स्टेज पे लग रहे थे कि मैंने इनके ऐप्स पर, इनके मिड सेक्शन पर वेन्स दिख रही थी and he was looking crazy. तो अभी इस मोमेंट पर ही इज श्रेडेड। इनकी हाइट देखो ज़्यादा नहीं है, five feet three inch I think इनकी हाइट है, या मैक्सिमम फोर होगी, फाइव फीट फोर। जबकि आप दूसरी तरफ देखोगे Tonio burton को, तो उनकी हाइट पता है कितनी है, सिक्स फीट टू इंचेस। तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस इस चीज़ का बन जाता है। लेकिन अपने फ्रेम के हिसाब से जिस तरह के बिग ये हैं, जिस तरह की थिकनेस ये कैरी करते हैं हर तरफ मसल्स में, पूरी तरह से फुलर फ्रेम कैरी करते हैं, तो अपनी परफेक्ट कंडीशनिंग के साथ जैसी ये कैरी कर रहे हैं, देखो कंडीशनिंग ये कभी भी लैक नहीं करते। कंडीशनिंग मिस्टर ओलंपिया में भी जब भी आए ना ये, तब भी लैक करते हुए हमें नहीं दिखे, बहुत सी कंडीशनिंग कैरी करते हुए हमें दिखे हैं। तो he is going to look nuts, मुझे कोई डाउट नहीं है जिस तरह का इन्होंने पैकेज यहाँ पर प्रेजेंट करा ना। अब देखो हाँ, यहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी थी, पिट्सबर्ग प्रो से भी अच्छी लाइटिंग थी, plus angles and all everything. लेकिन हाँ उसके बाद भी इस बारे में कोई डाउट नहीं करेगा कि Angel Caldron is an amazing body builder. देखो एस्थेटिक्स इनके पास नहीं है, इसीलिए सिर्फ इसी रीजन से मैं इनको सेकंड थर्ड पर प्लेस नहीं करता अपनी प्रेडिक्शन में, या फिर लोग भी नहीं कर रहे हैं इनको, क्योंकि एस्थेटिक वाली बात है। उसके अलावा गाइस कंडीशन की बात और मसल फुलनेस की बात, अपने फ्रेम के हिसाब से पाउंड टू पाउंड एक ग्रेट फ्रेम होने की बात, वो इनके साथ पूरी तरह से है। और मेरे हिसाब से गाइस ये फोर्थ पर डेफिनेटली प्लेस हो सकते हैं, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं। तो I am looking forward to him और मुझे लगता है कि अब इनको देखने में बहुत मजा आएगा। और इसके बाद ये दोबारा से हमें Open division में कम्पीट करते हुए दिखेंगे। अभी तो he is just testing the waters कि कैसे रहता है मैन, किस तरह से आता हूँ मैं इतने सारे कंपेटिटर्स के बीच में। अगर इनकी अच्छी प्लेसिंग आई, उन्होंने काफ़ी बड़े बॉडी बिल्डर्स को बीट कर दिया, तो मैन ये दोबारा से हमें कम्पीट करते हुए दिखेंगे। बाकी एनीवेज फिफ्थ पर, अब फिफ्थ पर गाइज यहाँ पर मैं Quinton Beastwood को रख सकता हूँ, लेकिन मैं उनको नहीं रख रहा सिर्फ एक रीज़न से, और वो है उनके लेग्स। उनके लेग्स अभी मुझे काफ़ी डाउन साइज दिखे उनके लास्ट अपडेट में, तो अभी उस बारे में हम सिक्स प्लेस पर आने पे बात करेंगे। अभी फिफ्थ प्लेस पर मैं रखता हूँ beef stu को। Beef stu को कुछ लोग तो सेकंड तक पर प्लेस कर रहे हैं, कुछ थर्ड पे कर रहे हैं, कुछ फोर्थ पे कर रहे हैं। अब मैंने तो देखो फिफ्थ पे करा है, क्योंकि मुझे नहीं लगता beef stu की इतनी इंप्रूवमेंट्स होने के बाद भी, इतना अच्छा पैकेज करने के बाद भी, मसल मास ऐड करने के बाद भी, अभी ही इज जस्ट दियर, ये वहाँ पर मुझे अभी नहीं लगते इनके कंपेटिटर्स के सामने। अभी इनको और मसल मास ऐड करनी है, अपनी बैक पर इंप्रूवमेंट्स करनी है, अपने लेग्स पर इंप्रूवमेंट करनी है। अभी देखो इन्होंने पता है क्या करा, इतने ज़्यादा मोटिवेटेड ये हैं कि लास्ट वीकेंड को इन्होंने पीक करी, इन्होंने स्मॉल पीक ट्राई करी, मतलब बिना शो के इन्होंने पीक हिट करने का ट्राई करा और देखा किस तरह से इनकी पीक जाती है, किस तरह से ये आ सकते हैं, किस तरह से ये बेटर वर्जन ला सकते हैं अपना New York Pro के स्टेज पर। तो वो चीज़ इनके लिए काफ़ी अच्छी गई, इन्होंने काफ़ी चीज़ अपने बारे में लर्न करी। और अगर यहाँ पर ये कंडीशन आ गए, पीक पर आ गए, तो इनका फ्रेम डेफिनेटली मुझे लगता है गाइस कि वहाँ पर है कि ये फिफ्थ प्लेस पर आ सकते हैं। काफ़ी बैलेंस मसल्स हैं इनके, ऐसा नहीं है बिल्कुल ही कोई मसल दूसरे को ओवर पावर कर रहा है। बाकी अब अगर मैं बात करूँ ना सिक्स प्लेस की, तो Quinton Beastwood को मैंने beef stu के बाद क्यों रखा है गाइस, सिर्फ इसलिए क्योंकि Quinton Beastwood ने काफ़ी अच्छा ऑफ सीजन लिया है, काफ़ी लंबे टाइम से ऑफ सीजन पे थे, मसल मास डेफिनेटली ऐड करी और फ्रंट पोजिस पर he is looking very aesthetic, मतलब फ्रंट पोजिस में इनका शेप वगैरह, इनका एस्थेटिक्स बहुत ऊपर के हैं, जिसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन साइड पोजेस कह लो या फिर आप बैक पोजेस कह लो, वहाँ पर इनके लेग्स सेवेरली डाउन साइज लग रहे हैं। अब देखो ये इतने डाउन साइज हमें उस स्टार्टिंग में नहीं लग रहे थे जब इन्होंने अपनी पिक्स डालनी, अपनी वीडियोस डालनी, अपने पोस्ट डालने स्टार्ट करे थे। लेकिन जैसे जैसे शो करीब आ रहा है ना, जैसे जैसे कंडीशन का हमें पता लग रहा है, जैसे जैसे श्रेडेड हो रहे हैं, जैसे जैसे डिप्लीटेड हो रहे हैं, तो मैन पता लग रहा है लेग्स में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। अभी इन्होंने रिसेंटली इस शो में जाने से पहले की लास्ट अपडेट शेयर करी है और यहाँ पर देखो आप इनके लेग्स, मैन इनकी हैमस्ट्रिंग कितनी ज़्यादा लैक कर रही हैं। मतलब इनकी बैक यस डेफिनेटली इंप्रूव हो चुकी है, लेकिन इनकी हैमस्ट्रिंग कितनी ज़्यादा लैक करती हुई हमें दिख रही है। कहीं कहीं तो ऐसा लग रहा है कि इनकी काफ्स हैमस्ट्रिंग से बड़ी हैं। तो वही है, इसी रीज़न से गाइस मुझे लगता है कि इन्होंने इंप्रूवमेंट्स तो काफ़ी कर ली हैं, लेकिन लेग्स अभी भी काफ़ी डाउन साइज हैं और ये और ज़्यादा हो जाएंगे अभी शो के एक दो दिन में। तो वही चीज़, इतना ज़्यादा बैलेंस फिजिक का पता नहीं लग रहा और इतनी बड़ी हाइट होने का यही डिसएडवांटेज है कि अभी इनको देखो इतना टाइम हो गया ऑफ सीजन लेते हुए, उसके बाद भी इनका फ्रेम उस तरह से थिकनेस, उस तरह से डेंसिटी कैरी करता हुआ नहीं लग रहा। साइड पोज में अभी लैक करते हुए लग रहा है, बैक पे इंप्रूवमेंट्स करी हैं डेफिनेटली, अभी और भी ऐड कर सकते हैं। मतलब मसल मास ऐड करने का ना स्कोप इनकी फ्रेम पर बहुत ज़्यादा अभी भी अवेलेबल है और लेग्स पे तो इनको करना ही पड़ेगा मैन। मतलब आपकी हैमस्ट्रिंग इस तरह से लैग कर रही हो और उसके बाद आप ऐसी बातें करो या आपके बारे में ऐसी बातें करी जा रही हो कि आप nick walker को बीट कर दोगे जिनकी हैमस्ट्रिंग्स आर क्रेजी, तो ये बात समझ नहीं आती। तो इसीलिए मैं अब इनको सिक्स प्लेस पर रखता हूँ और सेवन्थ पर रखता हूँ justin rodriguez को। अब मैं no hate to Justin Rodriguez, yes जब इतना ज़्यादा क्रिटिसिज्म किसको मिल रहा हो ना, इनको मैन बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा पुराने बॉडी बिल्डर हैं, उसके बाद भी इतना अच्छा खासा क्रिटिसिज्म इनको मिलता रहता है हमेशा शो में कम्पीट करने से, उसके बाद भी, उसके बाद भी he does not stop, he does not know how to give up. और ये चीज़ बिल्कुल अप्रिशिएबल है गाइस। मतलब इनका ये पैशन है बॉडी बिल्डिंग, ये कोई पैसे वैसे के लिए नहीं कर रहे होंगे, लेकिन जिस तरह से ये कर रहे हैं, इतना क्रिटिसाइज होने के बाद भी हर वक्त हर कोई इनको बोलता रहता है कि भाई आप क्विट कर दो, आपका हो गया, अब अपने बूट्स हैंग कर दो, लेकिन man he does not stop. इनको पता ही नहीं है किस तरह से रुकना है, अपने पैशन के पीछे पूरी तरह से लग गए हैं। और इसीलिए गाइस मैं मानता हूँ ये अच्छा पैकेज तो ले आएंगे, लेकिन वही इनकी फिजिक बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गई है। अब मेरे हिसाब से गाइस जस्टिन को मैं नहीं मानता कि रिटायर हो जाना चाहिए, ऐसा कुछ करना चाहिए, but it's a high time कि जस्टिन को बैठना चाहिए, अब एक अच्छा ऑफ सीजन लेना चाहिए, इनको बैठ के बिल्कुल ना अपनी बॉडी को रिकवर करने देना चाहिए और डिसाइड करना चाहिए एक नए कोच के बारे में। यस, एक नए कोच को हायर करके चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंज करी जा सकती हैं। ये हमने देखा अकीम विलियम्स के केस में, हमने देखा लोगन फ्रैंकलिन के केस में, जो कि मैंने अभी बात नहीं करी है उनकी क्योंकि इस शो से रिलेटेड वो नहीं है, लेकिन यस कल के वीडियो में उनको कवर करने की ट्राई करूंगा। इंप्रूवमेंट्स उनकी एक्सेप्शनल होती जा रही हैं। तो वही है गाइस, इनको एक नए कोच हायर करने हैं, एक रेस्ट और रिकवर करने का टाइम लेना है, स्टेज से ऑफ सीजन लेना है, उसके बाद में एक अच्छा टाइम स्पेंड करने के बाद इनको वापस आना है। बिकॉज आपको याद है अभी एक दो साल पहले इन्होंने छः सात शोज में कम्पीट करा था, उसके बाद क्वालिफाई करा था on the basis of points. उसके बाद लास्ट ईयर शायद इन्होंने क्वालिफाई भी नहीं कर पाए थे। उसके बाद अभी भी काफ़ी शो ये कम्पीट करने का प्लान कर रहे हैं। आई थिंक दूसरा शो तो इनका ये ऑलरेडी है। तो उसी हिसाब से गाइस आपकी बॉडी भी टायर्ड लगने लग जाती है। तो वही है गाइस, इसलिए मैं इनको सेवन्थ पर प्लेस करता हूँ। बाकी आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन कहाँ पर प्लेस होता हुआ लगता है। और सबसे इंपॉर्टेंट गाइस, सेकंड प्लेस के लिए मैं आपसे जानना चाहूंगा आप किसको रखते हो, मार्टिन को, tonio burton को या फिर किसी और को, बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट प्लेसिंग ना वही होने वाली है मेरे हिसाब से, जिसके बारे में डिसाइड करना is going to be very difficult. तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
नोटिफिकेशन बेल को दबा दो। Thank you, bye bye.